बकरी व्यवसाय करने के लिए बकरी की प्रजनन की जानकारी होना अति आवश्यक है। मादा 10 से 15 माह की आयु में प्रजनन योग्य हो जाती है। गर्मी के लक्षण में बकरी पूंछ को बार बार हिलाती है तथा योनि से सफेद स्राव आता है। उस समय इसे नर बकरा के संपर्क में लाकर संसर्ग कराना चाहिए। बकरी 150 से 155 दिन में बच्चा देती है तथा 60 से 90 दिन में गर्मी में आने पर पुनः गर्भित कराना उचित होता है। नव उत्पन्न शिशु की उचित देखभाल करनी चाहिए, जिससे कि वह स्वस्थ रहे। बच्चों को दुग्धपान दिन में चार बार कराना उचित होता है। दुग्ध का सेवन छह से आठ सप्ताह तक कराना चाहिए। तीन से नौ माह की आयु तक वयस्कता प्राप्त करने हेतु अच्छी आहार व्यवस्था तथा रोग प्रबंधन करना चाहिए। स्वास्थ्य प्रबंधन। बकरी के बच्चों में डायरिया, न्यूमोनिया, इंटेराइटिस से बचाव हेतु उचित देखभाल करनी चाहिए। वयस्कों में परजीवी रोगों के विरुद्ध नियमित कृमिनाशक की दवा पिलानी चाहिए। संक्रामक रोग गलघोटू, इंटेरोटॉक्सिमिया, मुनपका खुरपका तथा पीपीआर रोगों के विरुद्ध समय समय पर टीकाकरण कराना आवश्यक होता है।
वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।